Hello friends, welcome to my channel, myself Raj Kamal. Friends, आज हम बात करेंगे बहुत इंपॉर्टेंट स्टॉक की, मोरपेन लैबोरेटरीज। फ्रेंड्स, इस स्टॉक में इन्वेस्टर का एक ही क्वेश्चन है कि कंपनी के रिजल्ट और फंडामेंटल बेटर है, स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करना भी चाहिए, लेकिन स्टॉक अपने 52 वीक हाई 75 से डाउन ट्रेंड की तरफ है, तो इन्वेस्टमेंट करने का एक प्रॉपर लेवल क्या है, क्या वो प्राइस है जिस पे इन्वेस्ट किया जाए फिर वहाँ से अपर ट्रेंड ले। क्योंकि फंडामेंटली एनालाइज करते हैं तो ये तो हमें पता लगता है कि भाई स्टॉक फ्यूचर में एक अच्छा रिटर्न देगा, लेकिन मेन चीज़ ये है कि भाई इन्वेस्टमेंट पॉइंट यानी कि किस प्राइस पे इसमें इन्वेस्टमेंट किया जाए, कहाँ तक इसका डाउन ट्रेंड आएगा। फ्रेंड्स, मैथमेटिकल एक्यूरेसीज कितनी देख लीजिए, ये ऐसे, ये वैसे, ये ऐसे, ये इतना नीचे ऊपर इतना वॉल्यूम, लेकिन हर एक स्टॉक में हर एक एनालाइज करने का तरीका सक्सेस नहीं होता, ये मैंने देखा है। इस स्टॉक को जहाँ तक मैं वॉच कर रहा हूँ बहुत दिनों से, और मुझे जो इसके अप ट्रेंड डाउन ट्रेंड्स के मोमेंटम जो शो होते हैं, उससे मुझे ऐसा लगता है कि ये स्टॉक 45 से बिलो जा सकता है और 40 से 45 के बीच में, यानी कि 42 43, यानी कि 40 से 45 के बीच में स्टॉक आ जाएगा और 42 से 43 रुपये के बीच में कहीं ना कहीं एक डाउनवर्ड ट्रेंड को एंड करता हुआ फिर वहाँ से अपर ट्रेंड की तरफ निकल सकता है, मुझे ऐसा लग रहा है। तो फ्रेंड्स, इन्वेस्टमेंट करने का इस स्टॉक में, जैसे कि स्टॉक इस वक्त 48 के आसपास चल रहा है, 47 टू 48 के बीच में चल रहा है, तो कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा डाउन ट्रेंड अभी और शो करेगा। हो सकता है कि 4 5 6 रुपये तक ये अभी और नीचे जाए, यानी 42 या 43 के बीच में कहीं स्टैंड करे और फिर वहाँ से एक अपर ट्रेंड शो करे। और फ्रेंड्स, फिर ये अपर ट्रेंड शो करेगा और अपना 52 वीक को ब्रेक करता हुआ 100 के आसपास का टारगेट अचीव कर सकता है। तो फ्रेंड्स, इसमें सब कुछ सही है, फंडामेंटल रिजल्ट्स आप एनालाइज कर लीजिए, मैंने भी एनालाइज कर लिए, और इसमें एक ही मेन क्वेश्चन है कि इन्वेस्टमेंट इसमें किस प्राइस पे किया जाए जहाँ से कि ये अपर ट्रेंड ले। बाकी सब कुछ मुझे सही लगता है। फ्रेंड्स, मेरा बताने का, बात करने का तरीका कुछ अलग है। मैं मैथमेटिकल एक्यूरेसी से आप लोगों से बात नहीं करता हूँ, क्योंकि वो सारी तो मैं खुद देखता हूँ, लेकिन मैं आप लोगों से जब भी वीडियो बना करके बात करता हूँ, आपको तो सिर्फ यही बताने की कोशिश करता हूँ कि कहाँ से अपर ट्रेंड इसमें हो सकता है और डाउन ट्रेंड कम जाए।
और फ्रेंड्स, आपको भी इसी चीज़ से ही मतलब है कि भाई कोई भी चीज़ के रिजल्ट फंडामेंटल एनालाइज करने के बाद में उस पर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, करें तो फिर अपर ट्रेंड कहाँ से आए, यही आप लोगों को चाहिए होता है और यही मैं बताने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि हर आदमी का अपना एनालिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू अलग अलग होता है हर स्क्रिप्ट को देखने का। तो फ्रेंड्स, मेरा एनालाइज यही है इस स्क्रिप्ट में कि इसके जो भी रिजल्ट्स हैं, जो भी कंपनी के प्रॉफिट्स है और कंपनी के फंडामेंटल है, उस हिसाब से इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। और इसका जो इन्वेस्टमेंट का पॉइंट है, जो प्राइस है जहाँ पर ये स्टेबिलिटी लेकर के, यानी कि डाउन ट्रेंड जाने की कोशिश कम करेगा बल्कि वहाँ से अपर ट्रेंड बनाएगा, वो पॉइंट मुझे लगता है कि बयालीस तियालीस रुपये के बीच से ही ये स्टार्ट करेगा ऐसा मोमेंटम, यानी कि मैं फोर्टी इसका लास्ट पॉइंट मान के चलता हूँ। और फिर वहाँ से अपर ट्रेंड लेगा तो हो सकता है फिफ्टी टू वीक को ब्रेक करता हुआ हंड्रेड के आसपास स्टॉक चला जाए। तो फ्रेंड्स, मैं अपने रिसर्च एनालिसिस के बेसिस पे आपको एक बात बता रहा हूँ, वो भी आपके नॉलेज और एजुकेशन पर्पज़ के लिए। प्लीज़ इन्वेस्टमेंट आप अपने ऑन रिस्क पे करें और अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एडवाइस लेके ही करें। मेरे पहले के वीडियो से वॉच आउट करें, देखें मैंने इनमें कौन से स्क्रिप्ट बताई है, और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, मुझे मोटिवेट ज़रूर करें ताकि डे बाय डे मैं अपने एनालाइज का जो भी बेनिफिट है वो मैं आपको ज़्यादा से ज़्यादा दे सकूँ। आप मुझे मोटिवेट कीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके। आप चाहे ये समझ लीजिए कि मैं जो बता रहा हूँ वो आपके हिसाब से हो सकता है कि वो इंटरेस्टिंग वीडियो नहीं बन पा रहा है जिसको कि देख करके आप लोग एनालाइज करते हैं या सामने वाला एनालाइज करके आपको बताता है। मैं आपको एक अलग ही मोमेंटम से हर स्क्रिप्ट को बताने की कोशिश करता हूँ और आप ज़्यादातर देखिए मेरी स्क्रिप्ट्स, उसमें आप अगर आज को देखेंगे तो उनकी प्राइस जब मैंने उनको रिकमेंडेड किया तो आपको लगेगा कि हाँ, क्योंकि मैंने एस बी आई जैसे शेयर को भी डाउन ट्रेंड में अपर जाने का एनालाइज किया था और वो अपर पे ही है, और विप्रो जहाँ अपर ट्रेंड में दिख रहा था वहाँ पे वो डाउन ट्रेंड की तरफ आ गया, छः सौ से भी नीचे आ गया। तो फ्रेंड्स, एनालाइट एनालिटिकल करने का हर एक पर्सनालिटी का अपना अपना एक तरीका होता है और मेरा वही तरीका है जिससे कि मैं आपको बेनिफिट दे रहा हूँ। और आप चाहे इन्वेस्टमेंट करें ना करें मेरे बताई हुई स्क्रिप्ट में, लेकिन प्लीज़ देख करके एक अपना व्यू इम्प्रूव ज़रूर करें। जिस स्क्रिप्ट के बारे में आपको बताता हूँ, हो सकता है आप भी उस स्क्रिप्ट के एनालाइज करते होंगे, इन्वेस्टमेंट करने सोचते होंगे, तो हो सकता है कि कुछ व्यूज़ आपके इम्प्रूव हो जाए। मैंने रिलायंस पावर में भी यही बोला था और अब देखिए कि वो अबव नाइनटीन तक चला गया था। मैंने शायद फिफ्टीन सिक्सटीन के आसपास रिकमेंडेड किया था और अभी भी ये पावरफुल स्टॉक है, ये पावर में आएगा, ये अपनी पावर ज़रूर दिखाएगा। Thanks for watching my video, subscribe my channel, thank you, have a nice time.